जय हिंद। कहा गया कि अभी न पूछो हमसे कि मंजिल कहाँ है, अभी न पूछो हमसे कि मंजिल कहाँ है, अभी तो हमने चलने का इरादा किया है। अभी न पूछो हमसे कि मंजिल कहाँ है, अभी तो हमने चलने का इरादा किया है। न हारे हैं न हारेंगे कभी, न हारे हैं न हारेंगे कभी, ये किसी और से नहीं बल्कि खुद से वादा किया है। जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं फिक्स PREPOSITION का एक बहुत ही शानदार, ठीक है, बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। आप अंत तक वीडियो में बने रहे, ठीक है। ये वीडियो आपके पढ़ने का नज़रिया बदल देगा, आप देखते रहे, अंत तक ज़रूर वीडियो को देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए हमने लिखा है रिलेटेड अपोजिट, ये अपोजिट नहीं, इसको अपोजिट पढ़ते हैं, ठीक है। अपोजिट का मतलब होता है उचित। Pertinent, befitting, relevant, relevant का भी मतलब उचित ही होता है। Suitable, germane, pertaining, cognate, linked, applicable, appropriate, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिंक्ड, एप्लीकेबल, अप्रोप्रिएट, ये सबका मतलब देखिए दो चीजें, या तो संबंधित होना या किसी चीज में उचित होना है, ठीक है। देखिए इसका मतलब दो चीज हुआ, और एक चीज यहाँ ध्यान रखना है कि ये सबके साथ जितने भी बाबू वर्ड हैं, ठीक है, जितने भी वर्ड हमने लिखा है ये सबके साथ हमारा एक ही फिक्स PREPOSITION होगा। और हमारा कौन सा फिक्स PREPOSITION होगा, टू का यूज हम लोग करेंगे। कौन सा फिक्स PREPOSITION का यूज करेंगे, टू का करेंगे। जैसे related to, apposite to, pertinent to, befitting to, relevant, ठीक है, रिलेवेंट का भी मतलब वही होता है, बिफिटिंग का भी मतलब उचित, suitable, germane, pertaining to, cognate to, ठीक है, linked to, applicable to, appropriate to, ठीक है। जैसे हमने एग्जाम्पल लिखा है this car is suitable blank that, तो सूटेबल भी आ गया, तो सूटेबल के साथ भी किसका यूज करेंगे बाबू, तो सूटेबल के साथ भी हम यूज करेंगे टू का ही, ठीक है। It is relevant, relevant to you, ठीक है, लग रहा है कि फॉर होगा बट किसका यूज करेंगे, टू का यूज करेंगे। I hope कि क्लियर हो गया होगा। इतना वर्ड अगर एक साथ हम करते हैं तो हमारा देखिए दो चीज़ का फायदा है, एक तो हमको अलग-अलग फिक्स PREPOSITION याद नहीं करने को पड़ेगा, ठीक है, और एक हमारा साइनोनिम्स ठीक हो जाएगा, ठीक है ना, मतलब जो वोकैब है वो बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक। आइए हम लोग सेकेंड देखते हैं। सेकेंड यहाँ हमने लिखा है डिवाइड, डिवाइड है, शॉर्टेज है, डिप्राइव है, डेस्टिट्यूट है, डिन्यूडेड है, डेफिशिएंसी है, पॉसिटी एंड डर्थ। ये सबका मतलब देखिए क्या होता है, वंचित होना, कमी होना, ठीक है, किसी चीज का कमी होना या वंचित होना आप बोल सकते हैं, ठीक है। डिवाइड, शॉर्टेज, डिप्राइव्ड, ठीक है, destitute, denuded, deficiency, paucity and dearth. बहुत ही देखिए शॉर्ट डिप्राइव से बताते हैं आपको, डिप्राइव से और पॉसिटी से और डिवाइड से बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। अब समझेंगे कि इसके साथ जो फिक्स PREPOSITION बाबू होता है वो हमारा होना चाहिए ऑफ, जैसे डेफिशिएंसी ऑफ, डिप्राइव ऑफ, ठीक है, shortage of, devoid of, destitute of, denuded of, ठीक है, पॉसिटी ऑफ, डर्थ ऑफ, ठीक है। आइए आगे हमने एक दो एग्जाम्पल लिखा है, तो आइए हम एग्जाम्पल से समझते हैं इसको, ठीक है। और इसका पहला एग्जाम्पल है क्लेम्ड that, उसने क्लेम किया कि ही हैड डिप्राइव्ड। देखिए डिप्राइव्ड का मतलब हम क्या बताया, वंचित, ठीक है। और इसके साथ बाबू हम कौन सा फिक्स PREPOSITION का यूज करेंगे, ऑफ का। डिप्राइव ऑफ आप रट लीजिए, ये बहुत ही एग्जाम में आप जब भी क्वेश्चन बनाइएगा आपको फिल इन द ब्लैंक्स में भी मिल जा सकता है और आपको कॉमन एरर्स में भी मिलेगा, ठीक है। तो डिप्राइव के साथ ऑफ का यूज किया जाता है, ठीक। Deprive of his rights, rights का मतलब अधिकार, ठीक है। You have deficiency blank vitamins, इसमें भी किसका यूज करेंगे बाबू, ऑफ का यूज करेंगे, क्योंकि डेफिशिएंसी के साथ भी हमारा ऑफ का यूज किया जाता है। डेफिशिएंसी का मतलब वही होता है, कमी होता है, ठीक है। The paucity blank fruit was caused by the droughts, ठीक है। पॉसिटी का मतलब कमी, fruits was caused by the droughts, droughts का मतलब होता है सूखा। इसमें भी बाबू हम किसका यूज करेंगे, ऑफ का यूज करेंगे। I hope कि आपको ये, अ, तीनों एग्जाम्पल बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। बढ़ चलते हैं हम लोग नेक्स्ट, अ, PREPOSITION की तरफ। हमने यहाँ भी अरेंज किया है, कलेक्शन किया है, बहुत ही शानदार। देखिए एडेप्ट, एडेप्ट का मतलब क्या होता है, निपुण होना, किसी भी चीज में कुशल होना। एड्रॉयड का भी मतलब वही होता है, ठीक है। प्रोफिशिएंट का भी मतलब वही होता है। देखिए एप्ट, एप्ट का भी मतलब वही होता है, मतलब क्या कि किसी भी चीज में निपुण होना, दक्ष होना, स्किल, स्किलफुल भी वही होता है। ये एकॉम्प्लिस है, A double C O M P L I S H E D. एक एकॉम्प्लिस आपको हम और बता, बताना चाहेंगे, ठीक है, वो हमारा होता है, देखिए सी, ये होता है गुनाह का साथी, पार्टनर इन क्राइम, बट इससे रिलेटेड नहीं है, आपको हमने समझाया कि ये मतलब दूसरा होता है, बट पढ़ते हैं सेम प्रोनाउंसिएशन है। यह एस एच से समाप्त होता है और ये सी ई से समाप्त होता है, ठीक है। तो आइए हम इसको देख रहे थे, adept, adroit, proficient, apt, skillful, accomplished, competent, deft, इन सब का मतलब होता है क्या, निपुण होना, लिख लीजिए निपुण या किसी भी चीज में दक्ष होना, ठीक है बाबू। देखिए सबके साथ जो हम फिक्स PREPOSITION का यूज करते हैं वो हमारा फिक्स PREPOSITION होता है इन, जैसे एडेप्ट इन, ठीक है, adroit in, proficient in, apt in, skillful in, accomplished in, competent in, deft in, ठीक है। I hope कि समझ में आ रहा होगा। जैसे हमने लिया है यहाँ example, she is adept blank cooking food. अब कुकिंग एडेप्ट है बाबू, एडेप्ट के साथ कौन सा फिक्स PREPOSITION आना चाहिए, इन आना चाहिए, ठीक है।
और एक बात ध्यान रखिए कि PREPOSITION के बाद जनरली यदि वर्ब का यूज होता है तो हमारा जेरंड आता है, ठीक है। क्या आता है बाबू? जेरंड। जेरंड का मतलब होता है वर्ब फोर, ठीक है। ये सबके साथ नहीं होता है, बट जनरली यही हम लोग यूज करते हैं, ओके। सेकेंड है my brother is proficient blank speaking ENGLISH, तो प्रोफिशिएंट क्या हो जाएगा? प्रोफिशिएंट भी इन हो जाएगा, ठीक है। I hope कि क्लियर हो रहा होगा कि ये सबके साथ हम किसका यूज करते हैं, तो इन का यूज करते हैं, ठीक है ना। बढ़ चलते हैं हम लोग एक बहुत ही शानदार कलेक्शन, सरप्राइज्ड, शॉक्ड, क्लियर हो रहा होगा, अमेज्ड, स्टन्ड, वंडर्ड, स्टार्टल्ड, सबका मतलब क्या होता है? आश्चर्यचकित होना किसी भी चीज को देखकर, ठीक है। शॉक्ड नहीं, आदमी शॉक्ड हो जाता है, अमेज्ड आश्चर्य होना, surprised, stunned, wondered, startled, okay. ये सबका मतलब वही होता है, चौंक जाना, भयभीत होना भी बोल सकते हैं, आश्चर्य होना भी। और सबके साथ जो फिक्स PREPOSITION हमारा होता है वो हमारा क्या होता है? एट होता है। Surprised at, shocked at, amazed at, stunned at, wondered at, startled at, ठीक है। यहाँ एक और नेक्स्ट देख लेते हैं इसी में, क्योंकि इसी से रिलेटेड है, भले ही मीनिंग दूसरा है, ठीक है। स्नीर, चकल, स्माइल, ठीक है, मॉक, जीर, लाफ, ये देखिए सबका मीनिंग होता है हंसना, किसी ना किसी तरह से हंसना, सब एक ही मीनिंग देते हैं हंसना का भी, ठीक है। चकल, ठीक, स्माइल, स्माइल का तो मतलब मुस्कुराना, मतलब सबका मतलब ही होता है क्या? हंसना, मतलब कोई दांत निकाल के हंसता है, कोई ऐसे मुस्कुराना, इस टाइप का मतलब हंसना ही होता है, ठीक है। और इसके साथ भी जो फिक्स PREPOSITION होता है ना, वो बाबू एट का ही यूज होता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, एट का ही यूज होता है, जब भी हम लिखेंगे तो एट का ही यूज करेंगे, ठीक है। यानी स्नीर एट, चकल एट, ठीक है, स्माइल एट, ठीक, मॉक एट। जैसे हमने लिखा यहाँ एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, सी सरप्राइज, वो ऊपर वाला का एग्जाम्पल है सरप्राइज, तो क्या कर देंगे? सरप्राइज्ड एट कर देंगे, क्योंकि सरप्राइज के साथ एट का यूज किया जाता है, ठीक है, सरप्राइज के साथ एट का। इसमें सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं, don't laugh him, तो लाफ भी है तो एट का यूज करेंगे, ठीक है ना बाबू। लाफ हो, स्नीर हो, जैसे कि पीछे हमने देखा स्माइल हो, सबके साथ हम क्या यूज करेंगे? तो एट का यूज करेंगे। सबके साथ किसका यूज करेंगे? एट का यूज करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ चलते हैं आगे हम लोग। ये बहुत ही शानदार तरीका से कलेक्शन किया गया आपका, ठीक है। देखिए बैंक है, bank, depend, rely, count, rest, ये रेस्ट एक आराम वाला भी होता है। देखिए इसका मीनिंग दूसरा है। बैंक, डिपेंड, रिलाई, काउंट या रेसिस्ट, सबका एक ही मतलब होता है निर्भर होना, किसी चीज पर निर्भर होना, ठीक है। और इसके साथ जो हमारा फिक्स PREPOSITION होता है ऑन होता है। आप लोग भी पढ़े होंगे, bank on, depend on, rely on, count on, rest on, and इन सब का मतलब होता है किसी चीज पर क्या होना बाबू? निर्भर होना। क्या होना?
निर्भर होना। और इसके साथ हम लोग किसका यूज करते हैं? ऑन का यूज करते हैं, ठीक है। इसी में देखिए यहाँ भी हम वर्ड लिखे हैं, थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। Meditate, muse, contemplate, cogitate, ruminate, ठीक है ना। Meditate you know very well, ठीक है। मेडिटेट ये सबका मतलब क्या होता है? तो ध्यान लगाना, चिंतन करना, ठीक है। इन सब के साथ जो फिक्स PREPOSITION होता है, ठीक है, इन सब के साथ थोड़ा सा ध्यान देना होगा, ठीक है। मेडिटेट, म्यूज, कंटेम्पलेट, मतलब ये सारे के सारे एक ही हमारा लेता है PREPOSITION, और इसके साथ भी हम म्यूज ऑन ही करेंगे, मेडिटेट ऑन ही करेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं, you never depend blank others, ठीक है। तो डिपेंड आ गया तो किसका यूज करिएगा? ऑन का यूज करिएगा, ठीक है। किसका यूज करिएगा? ऑन का, ठीक। नेक्स्ट है she must meditate blank her life, यहाँ भी किसका यूज करेंगे? ऑन का यूज करेंगे। I hope कि क्लियर हो रहा होगा। देखिए ये वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बैंक ऑन, डिपेंड ऑन, ठीक है, रिलाई ऑन, रिलाई तो बहुत बार पूछा हुआ है, रिलाई, डिपेंड, ठीक, ओके। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। नेक्स्ट है हमारा ponder, ponder, mull, brood, think, ठीक है। इसका मतलब होता है ना किसी, आ, सोचने वाला, किसी चीज पर सोचना, जैसे पॉन्डर ओवर, मल ओवर, इसके साथ जो फिक्स PREPOSITION होता है वो हमारा ओवर का यूज होता है, ठीक है। He always ponder his mistake, तो क्या हो जाएगा? पॉन्डर ओवर हो जाएगा, ठीक है बाबू, पॉन्डर ओवर हो जाएगा। You must brood over, brood का भी मतलब वही होता है, सोचने वाला, किसी चीज पर ब्रूड ओवर हो जाएगा, ठीक है। I hope कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा होगा आपको। नेक्स्ट हम चलते हैं विश्ड, लॉन्ग्ड, ठीक है, craved, desired, yearned, urged, passion, appetite, thirst, ठीक है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला बात, ये सबका मतलब होता है किसी चीज के लिए जुनून या इच्छा होना। सबका मतलब क्या होता है? किसी चीज के लिए इच्छा होना या किसी चीज के लिए जुनून होना, नहीं होता है। विश्ड होता है, लॉन्ग्ड, क्रेव्ड, डिजायर्ड, ठीक, यर्न्ड, अर्ज्ड, पैशन, ठीक है। किसी चीज के लिए क्या जुनून होना या इच्छा होना। इसके साथ कौन सा फिक्स PREPOSITION का यूज करते हैं बाबू? तो ये हमारा होता है फॉर, ठीक है। Wished for, longed for, craved for, desired for, yearned for, urged for, passion for, ठीक है। चलिए देखते हैं हम आगे। चलिए जैसे हम एग्जाम्पल देख सकते हैं, इसमें एग्जाम्पल दिया he is desired blank new house, ठीक है। तो डिजायर्ड क्या हो जाएगा बाबू? फॉर हो जाएगा, ठीक है, डिजायर्ड फॉर हो जाएगा, ठीक है ना। ये जितने भी वर्ड हमने देखा है पीछे, डिजायर्ड हो आपका या थ्रस्ट हो, क्रेव्ड हो, यर्न्ड हो, सारे इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइकिंग हो गया, ठीक है, फॉन्डनेस हो गया, प्रोपेंसिटी हो गया, पेंचेंट हो गया, एफिनिटी हो गया, प्रेफरेंस हो गया, इंक्लिनेशन हो गया, अफेक्शन हो गया। आपको वर्ड से ही पता चल रहा होगा, इसका मतलब होता है किसी चीज़ के लिए झुकाव होना या लगाव होना, ठीक है। इंक्लिनेशन झुकाव होना, देखिए अफेक्शन दो वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक वर्ड इसमें इंपॉर्टेंट है पेंचेंट, आप ध्यान रखिएगा। इसके साथ जो फिक्स PREPOSITION होता है ये भी हमारा फॉर ही होता है, ठीक है, क्या होता है, फॉर ही होता है। I hope कि क्लियर हो गया होगा यहाँ तक, ठीक है। मान लीजिए हम बोले को किसी के लिए झुकाव है, ठीक है, उसके लिए मान लीजिए वह नहीं होता है किसी को पसंदगी, झुकाव का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को लेकर मतलब आपका उधर इंक्लिनेशन है, झुकाव है, आप उस चीज़ को पसंद करते हैं, ठीक है। वर्ड से आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है ना। आइए हम देखते हैं, यहाँ थोड़ा सा देख सकते हैं आप कि ब्लाइंड के साथ हमने तीन फिक्स PREPOSITION लिखा है, ब्लाइंड इन वन आई। जैसे देखिए ब्लाइंड के साथ यदि आई से कोई भी चीज़ रिलेटेड है, ठीक, तो उसके साथ हम इन का यूज करते हैं। ब्लाइंड ऑफ बोथ आइज, देखिए ब्लाइंड ऑफ, यदि कोई कह रहा है ऐसे तो ही is blind कहना भी इसका मतलब होता है कि वो अंधा है, बट कभी-कभी क्या होता है कोई पूछता है ना कि वह अंधा है क्या, तो हम लोग बोलते हैं कि यस ही is blind, है ना, he is blind of both eyes. तो वहाँ ब्लाइंड के साथ ऑफ का यूज कर सकते हैं जब बोथ आइज का मतलब बोध हो तब। और देखिए ब्लाइंड टू समथिंग, देखिए ब्लाइंड टू समथिंग कहने का मतलब होता है क्या ना कि समथिंग मतलब आई से रिलेटेड नहीं, जैसे कि ब्लाइंड समथिंग का मतलब फॉल्ट से बोल सकते हैं, फॉल्ट से, ठीक है ना, फॉल्ट से कोई चीज़ कैसे होता है, ब्लाइंड हो जाता है, नहीं छिपा लेता है। जैसे हम एग्जाम्पल यहाँ लिख रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग भी, ठीक है। हम यहाँ लिखे एग्जाम्पल, अ, ही इज, ठीक है, अ, ब्लाइंड ब्लैंक लेफ्ट आई, ठीक है, लेफ्ट आई। तो देखिए यहाँ तो लेफ्ट आई यानी आई से रिलेटेड है, वन आई से रिलेटेड है, तो हम किसका यूज करेंगे, इन का यूज करेंगे, ठीक है। बट हम यहाँ बोले कि he is blind blank his, uh, children's fault, ठीक है बाबू, फॉल्ट्स मतलब वह अपने बच्चों के प्रति मतलब जो फॉल्ट है उससे क्या है, ब्लाइंड है। तो ये तो समथिंग हो गया, और समथिंग हो गया तो फिर हम किसका यूज करेंगे, टू का यूज करेंगे, ठीक है बाबू, किसका यूज करेंगे, टू का यूज करेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। एक बार आप कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको ये सेशन कैसा लगा। चलिए मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।